दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्क्रीन रिकॉर्डर की। यदि आपको साउंड नहीं सुनाई दे रही है तो आप किस प्रकार से उस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हो, उस प्रॉब्लम से बच सकते हो। बहुत ही सिंपल सा इसका प्रोसीजर है। सबसे पहले आप अपने स्क्रीन रिकॉर्डर पे जाएं, एंड्रॉयड फ़ोन के स्क्रीन रिकॉर्डर के ऊपर अपनी उंगली को प्रेस रखें। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार की स्क्रीन आएगी। इस प्रकार की जो स्क्रीन आए, यहाँ पे राइट साइड टॉप कॉर्नर पे सेटिंग का ऑप्शन है। ये जो हेक्सागोनल शेप का जो आपको दिखाई दे रहा है, हेक्सागोनल शेप पे क्लिक करें। इसके बाद स्क्रीन रिकॉर्डर की सेटिंग आपके सामने होगी। यहाँ पे आपको जाना है साउंड सोर्स में। साउंड सोर्स पे आप क्लिक करें। साउंड सोर्स पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे यदि आपको सिस्टम सेटिंग मिलती है तो सिस्टम सेटिंग को आपको चेंज करना है माइक्रोफोन में। ये ध्यान रखें दोस्तों, यदि आप कभी क्लियर इसका डाटा करेंगे तो इस प्रकार की प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं, या फ़ोन आपका रीसेट होगा तो हो सकता है इस प्रकार की प्रॉब्लम फेस हो। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है, सिस्टम साउंड को बदल करके आपको माइक्रोफोन पे जाना है। अब मेरा क्योंकि ये माइक्रोफोन पे है तो आप देखिए बार बार ये दिखा रहा है couldn't change parameters while recording. Recording के दौरान ये पैरामीटर्स चेंज नहीं हो सकते, अदरवाइज आपके पास ये ओपन जो ऑप्शन है ये आसानी से ओपन हो जाएंगे। मैं ये भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों किस प्रकार से ये ऑप्शंस ओपन हो चुके हैं। म्यूट का है, माइक्रोफोन का है, सिस्टम साउंड। तो मान लीजिए यहाँ पर सिस्टम साउंड पे मैं क्लिक करूंगा तो ये साउंड चली जाएगी, वो केवल सिस्टम की जो साउंड आएगी उसी को कॉपी करेगा, कैप्चर करेगा। तो यहाँ पे आपको माइक्रोफोन करना है क्योंकि आप जो अपनी साउंड है वो बाहर से एक्सटर्नल के रूप में इसको प्रोवाइड कर रहे हो। तो ये विशेष ध्यान रखें, आपको केवल माइक्रोफोन वाली पे क्लिक करना है। इसके बाद आप कोई भी रिकॉर्डिंग करेंगे तो प्रॉपर रिकॉर्डर आपको वो सुनेगी, प्रॉपर आपकी साउंड सुनेगी। आप जैसा कि ये सुन भी पाएंगे, ये जो वीडियो मेरा है ये कंप्लीट मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग से रिकॉर्ड किया है। तो इस प्रकार से आप बहुत आसानी से, बहुत सिंपल तरीके से स्क्रीन रिकॉर्डर की जो सेटिंग है उसको चेंज करके आराम से आप उसके, उसके अंदर साउंड को इंसर्ट कर सकते हो एक्सटर्नली। थैंक यू दोस्तों।